एक नया kabaddi लीग हो चुका है लॉन्च। बहुत सारे pro kabaddi के टीम्स ने कोचेस को रिलीज किया, कोचेस को अनाउंस किया। Indian Kabaddi टीम क्या बैन हो चुकी है, इसी के साथ क्या pro kabaddi कैंसिल होगा, ऑक्शन के ऊपर एक पॉजिटिव न्यूज है। बहुत कुछ है बताने के लिए इस वीडियो में आपको kabaddi के टॉप टेन अपडेट्स बताने वाला हूं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले अपडेट के साथ। तो दिल्ली Kabaddi लीग हो चुका है लॉन्च। सिक्स जुलाई को दिल्ली स्टेट kabaddi एसोसिएशन ने यह अनाउंस कर दिया है कि दिल्ली Kabaddi लीग होने वाला है आठ टीमों के साथ। दिल्ली के लोकल kabaddi प्लेयर्स के लिए काफी अच्छी बात है कि वो अब मैचेस खेल सकते हैं एंड साथ ही में प्राइस पूल दस लाख का रखा गया है। जो विनर टीम होगी उनको पांच लाख रुपया मिलेगा, रनर्स अप टीम को तीन लाख एंड सेमीफाइनलिस्ट को एक एक लाख रुपया दिया जाएगा। मंजीत चिल्लर को अनाउंस किया गया है as a brand ambassador and जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था उसका फोटो भी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आर्टिकल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देने वाला हूं, आप पूरा इस पे अपडेट जान सकते हो। इसी के साथ दूसरे अपडेट की बात करते हैं तो Tamil Thalaivas की जो बहुत सारे कंफ्यूजन थे कोचिंग लाइनअप को लेके वो अब हो चुका है सॉर्ट आउट। सबसे पहले स्ट्रेटेजिक कोच की बात की जाए तो Tamil Thalaivas की टीम ने धर्मराज चेलराथन को as a strategic coach announce कर दिया है pro kabaddi season 11 के लिए। अब मैं कंफ्यूज हो गया था, इस पे हेड कोच समझ लिया था, लेकिन आप मान सकते हो कि हेड कोच वाला रोल भी हो सकता है। हेड कोच की बात की जाए तो हेड कोच वापस आ चुके हैं जय उदय कुमार। Tamil Thalaivas के साथ काफी अच्छा कनेक्शन इनका रहा है। pro kabaddi season सेवन में Tamil Thalaivas को पहली बार हेड कोच किए थे। pkl एट में भी Tamil Thalaivas के हेड कोच जय उदय कुमार ही थे। pkl नाइन का आधा सीजन जय उदय कुमार थे, फिर अशन कुमार की एंट्री हुई। काफी अच्छा खेला Tamil Thalaivas ने। pro kabaddi सीजन टेन का पूरा सीजन असन कुमार ने ही हेड कोच किया एंड इनको निकाल दिया गया एंड सीजन ग्यारह में वापस आ चुके हैं जय उदय कुमार। मैं आपको बता दूं pkl सेवन एट में Tamil Thalaivas की टीम ने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया था अंडर जय उदय कुमार। अब Tamil Thalaivas की टीम ने फिर से भरोसा दिखाया है। अब देखते हैं कैसा Tamil Thalaivas की टीम परफॉर्म करती है अंडर जय उदय कुमार कोचिंग। इसी के साथ तीसरे अपडेट की बात की जाए तो Telugu Titans से भी काफी अच्छा अपडेट आया है। इन्होंने अपना असिस्टेंट कोच अनाउंस कर दिया है। रमेश कुमार हो गए Tamil Thalaivas के नए assistant coach pro kabaddi season 11 के लिए एंड बहुत पहले ही इन्होंने हेड कोच भी अनाउंस कर दिया है जो हो गए कृष्ण कुमार हुड्डा। तो Krishan Kumar Hooda head coach and Ramesh Kumar हो गए असिस्टेंट कोच Telugu Titans के pro kabaddi season 11 के लिए। एंड इसी के साथ मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बताना चाहता हूं, अब kabaddi बहुत ही करीब है, pkl season 11 अब ज्यादा दूर नहीं है, ऑक्शन भी बहुत जल्दी होने वाला है एंड सभी अपडेट्स आपको kabaddi के आपको Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। जिन्होंने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया फटाफट ज्वाइन कर लो। आप में से मोस्ट ऑफ द ज्वाइन कर चुके, आपने नहीं ज्वाइन किया तो Telegram पे जाके आप at the rate sports seven search करके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट सेक्शन में भी आपको Telegram चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक कीजिए एंड फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। जो भी अपडेट्स आते हैं सबसे पहले यहाँ पे हम Telegram पे शेयर कर रहे हैं। इसी के साथ चौथे अपडेट के बारे में बात करते हैं तो चौथा अपडेट Bengal Warriors से निकल के आ रहा है। आज के दिन Bengal Warriors की टीम ने कंफर्म कर दिया है कि के भास्करन सर नहीं होंगे Bengal Warriors के हेड कोच सीजन 11 के लिए। pro kabaddi सीजन 9 में अनाउंस किया था कि के Bhaskaran sir head coach हो गए pro kabaddi season 9 में Bengal Warriors के। सीजन 10 में भी कंटिन्यू किए, लेकिन सीजन 11 में इनको रिलीज कर दिया गया है एंड ये कंफर्म हो चुका है कि Bengal Warriors का इस सीजन हमें एक नया हेड कोच देखने को मिलेगा एंड ये भी बहुत जल्द अनाउंस करते हुए दिख सकती है एंड जैसे अनाउंस कर देगी वो मैं आपको Telegram पे इन्फॉर्म कर देने वाला हूँ। इसी के साथ पांचवें अपडेट की बात करते हैं तो पांचवा अपडेट u mumba से निकल के आ रहा है। u mumba की टीम ने भी दो बड़े कोचेस को रिलीज कर दिया है pro kabaddi season 11 से पहले। pro kabaddi season 10 में तीन कोचेस थे u mumba के, head coach, defence coach and एक कोच थे। हेड कोच थे गोलम रेजा सर, डिफेंस कोच थे जीवा कुमार एंड एक और कोच थे जो यहाँ पे केसी सुथार थे। तो डिफेंस कोच एंड साथ ही साथ केसी सुथार, इन दोनों ही कोचेस को u mumba की टीम ने रिलीज कर दिया है एंड अब बच चुके हैं गोलम रेजा। अब इन पे ज़्यादा कंफर्मेशन नहीं आया है कि कंटिन्यू करेंगे या फिर इनको भी रिलीज किया जाएगा। अब मुझे लगता है कि इनके साथ दोबारा जाना चाहिए। अब देखते क्या होता है, बहुत जल्दी u mumba की टीम ये भी कंफर्म कर सकती है। चलिए अब सिक्स्थ अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो sixth update most asked question है मेरे कमेंट सेक्शन में कि Indian kabaddi टीम क्या बैन हो चुकी है, क्या होगा upcoming international tournaments, Indian kabaddi team खेलेगी कि नहीं खेलेगी, आखिर हुआ क्या है, मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। सबसे पहले दिसंबर 2023 में AKFI का इलेक्शन हुआ था एंड उस इलेक्शन में विभोर जैन को प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया एंड वहीं पे जितेंद्र प्राण सिंह जनरल सेक्रेटरी बने AKFI के। लेकिन इलेक्शन होने के बाद भी AKFI का जो डेली ऑपरेशन थे वो पुराने एडमिनिस्ट्रेटर ही कंट्रोल कर रहे हैं। इलेक्शन का जो रिजल्ट है वो एक पेंडिंग कोर्ट डिसीजन पर डिपेंडेंट है और ये IKF के रूल्स का वायलेशन है। इसी वजह से IKF ने अपना डिससेटिस्फैक्शन एक्सप्रेस किया है। अब IKF का क्या रिएक्शन है? IKF के जो प्रेसिडेंट है विनोद कुमार तिवारी, उन्होंने आईओए जो कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है, उनके जो प्रेसिडेंट है पीटी उषा, उनको एक लेटर लिखा है। इस लेटर में उन्होंने AKFI के गवर्नेंस पर कंसर्न रेज किए। तिवारी जी ने बताया कि IKF ने AKFI को कई बार उनके इलेक्शन के बारे में इंफॉर्मेशन देने के लिए कहा था। IKF ने यह भी बोला था कि AKFI का मैनेजमेंट एक एडमिनिस्ट्रेटर के अंडर इनडेफिनेटली नहीं चल सकता, एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड बॉडी का होना जरूरी है। अब इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं? तो IKF ने डिसाइड किया कि Indian kabaddi टीम को अपकमिंग इंटरनेशनल इवेंट्स में पार्टिसिपेट करने नहीं दिया जाएगा। एंड कौन कौन से इवेंट्स में अभी फिलहाल AKFI के प्लेयर्स नहीं खेल सकते, तो सबसे पहले first senior world beach kabaddi championship 2024 जो कि ईरान में होने वाला है 12 से लेकर 18 सितंबर के बीच में, एंड एक sixth Asian indoor and martial arts games जो थाईलैंड में खेला जाएगा 23 से 28 नवंबर 2024।
के बीच। तो यही इन्फॉर्मेशन था जो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ एंड इससे ज़्यादा कुछ जानने की जरूरत नहीं है। As of now Indian kabaddi team पे IKF ने बैन लगा दिया है अगले नोटिस तक एंड ये जो पावर है वो जैसे ही मिल जाता है नए इलेक्टेड को तो जो बैन है वो यहाँ पे लिफ्ट कर दिया जाएगा। लेकिन आपको लगता है क्या ये जो सिस्टम गड़बड़ी चल रहा है वो सुधर जाएगा? आपको आंसर मिल गया होगा एंड इसके बारे में इतना ही कहना चाहता हूँ। इसी के साथ अगले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, सेवेंथ अपडेट की तरफ। तो क्वेश्चन ये भी आ रहा है कि क्या pro kabaddi कैंसिल होगा इस साल, क्या pro kabaddi का सीजन नहीं होगा? अब दो रीजन है। पहला कि मसाल स्पोर्ट्स एंड AKFI का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है एंड दूसरा रीजन यह है कि जो IKF ने बैन लगाया है इंडियन kabaddi टीम पे, इससे कोई इशू होगा कि नहीं होगा। तो इन शॉर्ट मैं यही बताना चाहता हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगा, pro kabaddi हमें अपने टाइम पे ही देखने को मिलेगा। बात रही मसाल स्पोर्ट्स एंड AKFI का कॉन्ट्रैक्ट का, तो मुझे लगता है कि बहुत जल्द ही जो कॉन्ट्रैक्ट है वो रिन्यू हो जाने वाला है। एंड अच्छी अपडेट इसी के साथ यह है कि pro kabaddi का ऑक्शन बहुत ही जल्दी होने वाला है। अगस्त के महीने में pro kabaddi का सीजन 11 का ऑक्शन हो सकता है। एज पर लेटेस्ट रिपोर्ट्स यही बताया जा रहा है कि 15 से लेकर 20 अगस्त के बीच में हमें PKL 11 का ऑक्शन देखने को मिल जाएंगे। एंड इस बार मैं kabaddi अड्डा की बात नहीं कर रहा हूँ, अभी फिलहाल एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सोर्सेज से पता चला है कि ऑक्शन की तैयारी शुरू हो चुका है एंड 15 से 20 अगस्त के बीच में ही Auction Date हमें देखने को मिलेगा। इसी के साथ नाइन्थ अपडेट की बात करते हैं तो नौवां अपडेट भी pro kabaddi season 11 के ऊपर है। pro kabaddi season 11 के डेट्स भी बहुत जल्द अनाउंस हो सकता है। ऐसा पता चल रहा है कि जो 12 टीम्स के ओनर्स है उनके बीच में हमें एक मीटिंग देखने को मिलेगा एंड उसी में pro kabaddi season 11 के जो डेट्स है वो डिसाइड हो सकता है एंड बाद में कभी अनाउंस किया जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मीटिंग होगा एंड उम्मीद करते हैं कि इस मीटिंग से कोई पॉजिटिव न्यूज हमें देखने को मिले। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अभी इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे का टी ट्वेंटी आई सीरीज चल रहा है एंड क्रिकेट के सभी मैचेस के प्रेडिक्शन आपको Raja cricket analyst Telegram channel पे देखने को मिल जाएगा। आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा एंड बाकी टी ट्वेंटी लीग्स के भी प्रेडिक्शन आपको Raja cricket analyst Telegram channel पे बिल्कुल फ्री में देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ आखिरी अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो आखिरी update 11th beach national kabaddi championship men's and women's 2024 के रिगार्डिंग निकल के आ रहा है। इसके डेट्स अनाउंस हो चुके हैं। 9 अगस्त से 11 अगस्त के बीच में हमें ये टूर्नामेंट देखने को मिलेगा बोथ मेंस एंड वुमेन्स का एंड ये होने वाला है बिहार में। ये इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट इसीलिए because इससे ही AKFI find करने वाली है probable beach kabaddi world cup के प्लेयर्स एंड देखते हैं कौन कौन से प्लेयर्स सिलेक्ट होते हैं। अब इसमें पूरी तरह श्योरिटी नहीं कि pro kabaddi के प्लेयर्स इस वर्ल्ड कप में खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, जैसे ही कुछ कंफर्मेशन आएगा वो मैं आपको बता देने वाला हूँ। एंड इससे आप ये समझ सकते हो कि जो लिफ्ट है वो इस टूर्नामेंट से पहले शायद से हटा दिया जाए या फिर AKFI कोई दूसरा रास्ता देखने वाली है। अब देखते हैं इस पे क्या होने वाला है। लेकिन जो टूर्नामेंट है बीच kabaddi वर्ल्ड कप वो सितंबर में होगा, ईरान में खेला जाएगा। अब देखते हैं इस पे क्या अपडेट आता है।
एंड अभी फिलहाल के लिए pro kabaddi season 11 ऑक्शन से पहले कौन कौन से प्लेयर्स हो गए रिटेन, इस पर सीरीज बनाया था, हो चुका है। एंड आपने अभी तक एक भी वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे प्लेलिस्ट बना दिया है, आप चेकआउट कर सकते हो। एंड राइट साइड पे चैनल का लेटेस्ट वीडियो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। मिलते हैं उसे वीडियोस में। Thanks for watching.